हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में रूट के इस टाइप के प्रश्न को हल करना सिखाएंगे और इस वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस टाइप के प्रश्न में 99% लोग फेल हो जाते हैं। अगर ये वीडियो आप लोग अंत तक देख लेते हैं तो आप लोगों को सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी और आप लोग बिल्कुल सेकेंडों में इस टाइप के प्रश्न को बनाना सीख जाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ रूट का एक प्रश्न दिए हुआ है, ठीक, क्या है, रूट अड़तालीस प्लस रूट पचहत्तर, यानी क्या है, रूट का यहाँ जोड़ दिए हुआ है, ठीक। तो हम लोग क्या करते थे, अगर रूट के अंदर दो रहता था तो इसको जोड़ने के लिए मान लीजिए अगर रूट दो आता था, यानी रूट के अंदर में दोनों संख्या बराबर है, तो इसको बहुत ही आसानी से जोड़ देते थे। क्या, यहाँ एक रूट दो है और यहाँ एक रूट दो है, तो यहाँ क्या आ जाता था, दो रूट दो आ जाता था, क्योंकि यहाँ रूट के अंदर में क्या है, संख्या बराबर दिए हुआ है। लेकिन यहाँ रूट के अंदर में 48 है और यहाँ रूट के अंदर में 75 है, तो इसको कैसे जोड़ेंगे आइए सीखते हैं। यहाँ पहले क्या करेंगे, रूट के अंदर में जो दिए हुआ है 48, इसको पहले गुणनखंड कर लेंगे, ठीक। तो गुणनखंड कैसे करेंगे, एलसीएम के तरह करेंगे। तो 48 के इस तरह जब करेंगे तो क्या हो जाएगा, दो से लगाएंगे तो यहाँ 24 आ जाएगा, फिर दो से लगाएंगे तो यहाँ 12 आ जाएगा, यहाँ फिर दो से लगाएंगे 6 आ जाएगा, उसके बाद दो से लगाएंगे 3 आ जाएगा। तो कितना आ गया, दो चार बार आ गया और तीन एक बार आया। तो इसको क्या करेंगे, रूट के अंदर में सभी को गुना में लिख लेंगे, ठीक। तो दो कितने बार है, चार बार है, तो दो को चार बार गुना करेंगे। तो दो को जब चार बार गुना कर लिए, उसके बाद यहाँ तीन भी है तो इसके साथ में तीन को भी गुना में कर लेंगे, ठीक। उसके बाद यहाँ प्लस का चिन्ह है तो प्लस का चिन्ह देंगे, ठीक। उसके बाद यहाँ क्या है, रूट पचहत्तर है, तो पचहत्तर का भी क्या करेंगे, उसी प्रकार से गुणनखंड कर लेंगे। तो पचहत्तर को जब गुणनखंड करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पहले तीन से लगाएंगे तो तीन से लगाने के बाद क्या हो जाएगा, पच्चीस आ जाएगा। उसके बाद फिर यहाँ क्या करेंगे, पाँच से लगाएंगे तो पाँच पच्चीस पच्चीस हो जाएगा, ठीक, क्योंकि यहाँ तीन से लगने वाला नहीं था इसलिए पाँच से लगाए हैं तो पाँच पच्चीस पच्चीस आ गया। तो पचहत्तर को हम लोग क्या करेंगे, रूट के अंदर में लिखेंगे तीन गुना पाँच गुना पाँच, तो यहाँ तीन गुना पाँच गुना पाँच लिख लिए, ठीक। उसके बाद स्क्वायर रूट के अंदर में क्या होता है कि अगर किसी भी समान संख्या का जोड़ा बनता है यानी पेयर बनता है तो उसमें से एक संख्या बाहर आ जाता है। तो यहाँ देखेंगे कि यहाँ इस दो दो का एक पेयर बन रहा है यानी जोड़ा बन रहा है, फिर इस दो दो का जोड़ा बन रहा है, तो यहाँ से एक दो बाहर आ जाएगा, इसमें से भी एक दो बाहर आ जाएगा, ठीक। तो यहाँ क्या हो जाएगा, एक दो इसमें से बाहर आ जाएगा तो दो लिखेंगे गुना, उसके बाद इसमें से भी एक दो बाहर आ जाएगा तो दो लिखेंगे, ठीक। रूट के अंदर में अकेले क्या बच जाएगा, ये जो थ्री है पेयर नहीं बन रहा है, अकेले थ्री है तो क्या करेंगे, रूट के अंदर में थ्री ही लिखेंगे, यानी तीन ही लिखेंगे, ठीक। उसके बाद यहाँ प्लस का चिन्ह है तो प्लस का चिन्ह देंगे, ठीक। उसके बाद इसमें देखेंगे कि किसका पेयर बन रहा है, तो यहाँ पाँच और पाँच का पेयर बन रहा है, तो इसमें से क्या होगा, एक पाँच बाहर आ जाएगा, तो रूट के अंदर में क्या बचा, सिर्फ तीन ही बचा, तो रूट के अंदर में क्या लिखेंगे, तीन लिखेंगे, ठीक। अब इसी को आगे सॉल्व कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, दो में जब दो से गुना करेंगे तो दो दूना चार हो जाएगा, रूट थ्री इसके साथ है तो रूट थ्री लिखेंगे, उसके बाद प्लस है तो प्लस लिखेंगे, उसके बाद पाँच रूट तीन है तो पाँच रूट तीन लिखेंगे, ठीक। अब यहाँ क्या आ गया, इस रूट के अंदर में भी तीन है और इस रूट के भी अंदर में तीन है, तो ये जुड़ जाएगा। तो जुड़ने के बाद क्या हो जाएगा, यहाँ रूट से पहले क्या है, चार है और यहाँ रूट से पहले पाँच है, तो चार और पाँच को जोड़ेंगे तो नौ हो जाएगा, ठीक। अब दोनों के साथ में रूट थ्री लगा हुआ है यानी रूट तीन, तो इसके साथ में भी रूट तीन लगा देंगे तो क्या आ जाएगा, नौ रूट तीन, यही इसका आंसर हो गया। तो चलिए आप लोग भी इस टाइप के प्रश्न को बिल्कुल आसानी से इसी प्रकार से सॉल्व कर सकते हैं। I hope कि इस वीडियो में आप लोग अच्छे से समझे होंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Thank you.